वेलकम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी एक न्यूज़ है, इसमें दैनिक भास्कर की आज की न्यूज़ है कि एक ही सत्र में दो डिग्री अमान्य होने से चयनित शिक्षक खफा। यानी डीपीआई के यूजीसी के नियम के बावजूद भी यहाँ पे एक ही डिग्री के कहीं कहीं पे उनको अमान्य किया जा रहा है, ठीक है। तो आगे की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे आपको आगे की अपडेट मिलती रहे। और मैं आपको पूरी न्यूज़ दिखा देता हूँ, पूरी न्यूज़ क्या है, ठीक है। तो न्यूज़ की बात हम करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा है मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती प्रक्रिया के तहत 2018 में आयोजित चयनित शिक्षक परीक्षार्थी आज भी अधर में लटके हुए हैं। तीन साल बाद भी सरकार चयनित शिक्षकों की सुध लेने की मूड में नहीं है। हालाँकि डीपीआई ने पिछले साल आपको पता है कि दस्तावेजों का सत्यापन शुरू किया था 2020 में जून जुलाई में। उसके बाद क्या हुआ, लेकिन ऐसे कार्य में लाए गए सत्यापनकर्ता अधिकारियों ने डीपीआई के आदेश की आड़ में ऐसे अभ्यर्थी को होल्ड पर कर दिया जिन्होंने एक ही सत्र में दो डिग्रियाँ हासिल की थी। वहीं दो डिग्रियों की आड़ में कई चयनित शिक्षक अभ्यर्थियों की नियुक्ति को भी अमान्य कर दिया गया है ना। अब इस तरह डीपीआई के आदेश की आड़ में कई चयनित शिक्षकों के जीवन के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है, जिससे चयनित शिक्षक क्या है, रोष में है और सीएम से उसने इस विसंगति के बारे में भी कहा है। तो डीपीआई ने आदेश क्या दिया था, हम उस आदेश को देख लेते हैं। तो डीपीआई ने अपने आदेश में कहा था कि चयनित शिक्षक संघ का कहना है कि दस्तावेज सत्यापन से पूर्व डीपीआई ने 23 जून 2020 को एक आदेश पत्र जारी किया था, जिसमें शुरुआत के तीन बिंदु अतिथि शिक्षकों से संबंधित थे, लेकिन चौथे बिंदु में उल्लेख किया गया था कि एक ही सत्र में अर्जित दो डिग्रियां अमान्य की जाएंगी। ये आदेश आपको पता है, सभी के पास है, लगभग सभी ने ये आदेश देखा भी है। इसमें से अतिथि शिक्षकों की संबंधित शर्त की तो विलोपित कर दिया गया, लेकिन एक ही सत्र में दो डिग्री हासिल करने वाले बिंदु को लेकर यह स्पष्ट नहीं किया गया कि एक ही सत्र में अर्जित दो नियमित उपाधियां उपाधि अमान्य की जाएंगी या फिर एक नियमित या अनियमित। यानी कि उनने इसमें ये बिल्कुल स्पष्ट नहीं किया है कि जो डिग्रियां हैं वो दोनों रेगुलर की अमान्य की जाएंगी या फिर एक रेगुलर एक प्राइवेट की अमान्य की जाएगी। ये नियम जो है बिल्कुल क्लियर नहीं होने से उनने क्या किया है, बहुत से अभ्यर्थियों को या तो होल्ड पे किया है या रिजेक्ट किया है। आगे हम देख लेते हैं क्या लिखा है। चयनित शिक्षकों का यह भी आरोप है कि शिक्षक भर्ती के दस्तावेजों के सत्यापन के लिए सत्यापन केंद्र प्रभारी बनाए गए थे, उन्होंने नियम में अभाव में एक ही नियमित और एक अनियमित उपाधि अर्जित करने वाले अभ्यर्थियों को भी अमान्य कर दिया। यानी कि एक प्राइवेट और एक रेगुलर करने के बाद भी उनको क्या है, रिजेक्ट कर दिया गया। वहीं एमए और बीएड कर एमए और बीएड कर उत्तीर्ण होने का अंतिम वर्ष समान होने पर अनेक अभ्यर्थियों को होल्ड पर रखकर उनका मानसिक शोषण करते हुए उनके जीवन से खिलवाड़ किया गया। यानी कि आपने देखा है यहाँ पे एक अगर एमए और बीएड किया है और उसका अंतिम वर्ष एक जैसा है तो उसको क्या कर दिया, होल्ड पे रख दिया गया, ठीक है। तो ये सब न्यूज़ में था।
इस संबंध में चयनित शिक्षक संघ की ये जो है सौरभ चंद्र सुरेंद्र धाकड़, वीरेंद्र यादव सहित अन्य होल्ड पर रखे गए, यानी इनको होल्ड पर रखे। अभ्यर्थियों ने सीएम से मांग की कि जब यूजीसी ने, ये पॉइंट बहुत महत्वपूर्ण है कि जब यूजीसी ने एक सत्र में डबल डिग्री यानी एक प्राइवेट, एक रेगुलर और एक प्राइवेट को उपाधि को मान्यता दी है, फिर भी उनके जीवन के साथ खिलवाड़ क्यों किया जा रहा है। यानी कि जब यूजीसी ने भी बोला है कि एक प्राइवेट और एक रेगुलर जो है उसको आप मान्य कर सकते हैं, फिर भी ये लोग मान्य क्यों नहीं कर रहे हैं ना। तो ऐसा है, ये चयनित शिक्षकों की मांग है। उसमें ने इसका हम बयान देख लेते हैं। उनने कहा है कि 2018 की भर्ती अभी तक होल्ड पे है और इस साल के बाद भी प्रदेश सरकार चयनित शिक्षकों की कोई सुध लेने के मूड में नहीं है, जिससे शिक्षकों के साथ क्या हो रहा है, अन्याय किया जा रहा है। तो ये पूरी न्यूज़ थी, आज की ही न्यूज़ थी, है ना। तो ऐसी ही जो एक और मुद्दा है वो है डबल डिग उसका डिप्लोमा और डिग्री का। इसके लिए भी कोई अभी तक रूल नहीं बना है डीपीआई की तरफ से, जिससे क्या हो रहा है, कहीं पर उनको भी होल्ड किया जा रहा है, कहीं पर उनको भी रिजेक्ट किया जा रहा है। तो जब तक ये कोई ठोस रूल निकाल के नहीं आएंगे तब तक शिक्षकों की शिक्षकों के साथ ऐसे ही खिलवाड़ किया जाता रहेगा। तो हमें क्या करना है, हमें हर जगह आरटीआई लगानी है और उनको बताना है कि अगर ये मान्य है एक प्राइवेट और एक रेगुलर यूजीसी में भी, तो आप क्यों नहीं ले रहे हैं, ठीक है। तो ये हमें बताना है। ओके फ्रेंड्स, तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे आपको आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल सके। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर करें इस जानकारी को, जिससे उन तक भी इस जागरूकता के बारे में उनको पता चले। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।